महिला दिवस के असर पर SCG NCRI Cancer Center नाकपुर ने अपनी विशेश महिला देखबाल क्लिनिक दिव्या लॉंच की है जो सभी आयोवर्ग की महिलाओं को स्क्रिनिंग परामर्ष और परामर्ष प्रदान करती है SCG ने अपने 8-8 पैकेज को भी खोशना की है जास अभी महिलाओं अठासी रुपे में खुद की चांज कर सकते हैं इस पैकेज में शामिल है P.A.P. MSRI, मेमोग्राम, UJC, महिला सलहाकार, आहार विशेशग्य, फिजियो थेरिपस्ट, साइको उनकोलोजिस्ट और सवाइकल कै कांसर टीकाकरन परामर्श के साथ परामर्श या पैकेज 8-12-22-8 अप्रिल-2022 तक वैद है इसके साथ ही HCG कैंसर सेंटर की डारेक्टर डॉक्टर सुचित्रा महते, डारेक्टर डॉक्टर अजे महता, डॉक्टर अनुरादा मराठी लोटे द्वारा कैंसर की जंजाहरूत पर मार्व दर्शिन किया है, जिसका जाइसा लिया है हमारी समादाता शितिजा तेश मुक्नी, आएए डालते हैं एक नसर। हमने वुमन के लिए स्क्रीनिंग के लिए क्लिनिक लाउंच किया है, और इसका इनागरेशन होगा 8th of March, और इसमें जो हम स्क्रीनिंग टेस्ट करेंगे, और कंसल्टिशन देंगे, ये 8 टाइप के रहेंगे, और इसकी जो कॉस्ट है वो हमने खाली 88 रुपीज रखी है, ताकि सब लोग, सब महलाए सामने आ सके और अपना खुद का स्क्रीनिंग कर सके, तो इसमें हमने टारगेट किया है, जो वुमन में होने वाले कैंसर है, जैसे ब्रेस कैंसर है, सर्वाइकल कैंसर है, तो वो कैंसर के उपर ज़्यादा फोकस करते हुए, हमने मैमोग्रफी, पैप स्मियर ये इंक्लूड किया है, उसमें अल्टर साउन भी रहेगा, अल्टर सोनोग्राफी भी रहेगी, और छोटी जो लड़किया रहती है, तो उनमें सर्वाइकल वैक्सिनेशन के लिए हम काउंसिलिंग भी करेंगे, तो ब्रेस्ट कैंसर और सर्वाइकल कैंसर हमा ब्रेस्ट कैंसर दो से थीन साल पहले हम डिचैक्ट कर सकते है, जसे हम कहते हैं, टाइम वैसे पैप स्मेर एक बहुत सिंपल टेस्ट है जिससे गरबाश है कि मुक्का कैंसर याने सर्वाइकल कैंसर हम पात साल छे साल पहले डिटेक्ट कर सकते कि कुछ अभी एबनॉर्मल सेल्स है ताकि फिर हम वह एडवाइस कर सके वह लेडी को कि आपको ध्यान देना है इसलिए इसका कॉस्ट भी हमने काफी कम रखा है थैंक यू आपकी जो है इसे जी हॉस्पिटल द्वारा हमेशा ही हम देखते कि बहुत ही अच्छे जो है उपकरम जो है मतलब किये जाते है अभी दीविया उमन केयर का क्लिनिक का भी आपने मतलब घटन जो होने वाला है तो क्या बताओगे आज महला दिन के आउसर मतलब महला दिन है उसके आउसर पर आप महला को क्या संदेज देना चाहोगे और जो खास तोर पर जो कैंसर से पीवीत महला है उन्हें क्या करना चाहोगे वैसे देखा जाए तो इंडिया में या कहीं भी आप देख लीजिए तो महला अपने हेल्थ के उपर बहुत ही कम ध्यान देती है और समय भी जो निकालना है तो वो कम से कम समय अपने लिए खुद के लिए निकालती है तो ये कहीं तो भी उनके हेल्थ के उपर बहुत असर करता है वैसे ही कैंसर का है कैंसर के लिए जब हम स्क्रीनिंग करते हैं तो हम कैंसर का अरली डिटेक्शन कर सकते हैं और उसके कारण हम कैंसर को बहुत जल्दी से अरली ठीटमेंट देके कंट्रोल कर सकते हैं, तो यही हमारा एम है, हमारा इंटेंशन है, SCG का कि यह ऐसे टाइप के जो क्लिनिक है, यह स्क्रीणिंग क्लिनिक उपलब्ध करके, सर्विसेस उपलब्ध करके, महिलाओं को जागरूत करें, कैंसर अवेरनेस करें, और उनको ज कुछ टेस्ट है, मैमोग्राफी है, पैप स्मियर है, या फिर सोनोग्राफी है, यह सब कैसे करवाएं, यह हम उनको बताना चाहते हैं, यह क्लिनिक के द्वारा, जो कैंसर से पिडित महिलाए है, तो उनको मैं यह बताना चाहूंगी कि, कैंसर इस नोट दे एंड, यह कोई डेथ सेंटेंस नहीं है, तो जितने जल से जल हम कैंसर को पकड़े, और उसकी अरली से अरली ठीटमेंट करे, तो कैंसर पुरी तरह से ठीक हो सकता है, जैसे कैंसर, हम देखते हैं कि, इंडिया में जो है, कैंसर का प्रमान बहुत ही बढ कर रहा है, पर हमारे लिए यह जरूरी है, कि अगर हमें घर में किसी को तकलीफ है, या किसी को कैंसर की कोई सम्मावना लगती है, तो तुरंथ हॉस्पिटल में आएं, क्योंकि जितना जल्दी हमारा निदान हो, जितने अरली स्टेज में हम आ सके, उतने हमारे टीटमेंट उपशन्स बढ़ जाते हैं, उतना कैंसर से बाहर आने की हमारी सकस से रेट जो होती है, वो 90 से 100% होती है, जितना आप लेट स्टेज में आएंगे, जितना संकोच करेंगे, जितना घर में बैठेंगे, कैंसर के बार में बात नहarbeit करेंगे, अगर आपका कैंसर बढ़ गया, स्टेज 3 या स्टेज 4 में गया तो वही जो हमारी 90-100 प्रतिशत हमारी जो संभावना थी कैंसर से बचने की वो 50-60 प्रतिशत हो जाती है और इसलिए यहीं हमारे क्लिनिक आपके सब के बहुत काम आएगा जहां हम लोगों का स्क्रीनिंग करेंगे और छोटी से छोटा कैंसर अगर पकड़ में आए तो उसकी तुरंद हमारे यहां उपचार की भी सुविधा है सेजी होस्पिटल के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर जो है हमारे साथ है वेंकेटेज जी उनसे हम जानेगे कि दिविया वोमेन केर क्लिनिक का जो है लांचिंग ऐसी जो हस्पिटल वारा किया जा रहा है क्या बताओगे इसके बारे तो दिविया वोमेन केर क्लिनिक एक ऐसा क्लिनिक है इसमें महिलाओं को कैंसर के स्क्रीनिक करने के साही से सारे सेवया उपलब दोंगे तो हम ये लांच करने का मकसद यही है अभी हमारे देश में महिलाओं में स्टन कैंसर सर्वेकल कैंसर बहुत जोर से इंग्रीज हो रहा है तो इसके बहुत सारे कारण है इसमें एक दो मेन कारण है होगा लाइफस्टेल चेंज और ब्रेस्ट फीडिंग ज्यादा नहीं करना और लेक तंबाकू और टोबाकू प्रोड़क्स लेना इसलिए हम यह सुचे हैं स्टन कैसर सर्वेकल कैंसर स्क्रीन करके यह लोगों में कंप करने के लिए आमने यह दिव्या क्लेनिक लांच किया है इसमें 8 सर्वीसेस उपलब्द होगा 88 रुपीस हम 88 रुपीस रखने का मकसद भी यह है विकर तो खम फैसों में यह सर्वीस होगा अभी जानेंगे नार्मली यह सर्वीसेस का रेट नार्मली होगा लगबग 10,000 रुपीस बट हम अमारा सोशल वर्क एंड अमारा सोशल रेस्पनसबिलिटी लेते हुए है यह क्लीनिक आमने लांच किया मैरा यही दर्खवास्ता है सब दर्भा एंड नागपूर वासियों से यह सुवीदा उपयोग करें यह आपका हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है जो महिला है उसका अकसर उसका regular busy कामों में busy होके यह नहीं करते हैं इसके साथ साथ जब यह क्लीनिक में आप आके screening करवाने के बाद आपको डाक्टर्स के साथ consultation भी होगा उसके में आपको self breast examination का इसा करना है यह भी सिखाया जाएगा इसलिए it is very important every month once doing your self breast examination वो आप आगे वाला cancer को रुखने में बहुत मदद रहेंगे Thank you इसे जो हॉस्पिटल जो है हमेर शाही जंजागरोती जो है cancer के लिए करता है और उमेंस डे पे special जो है दीविया उमें के क्लिनिक का आउजन भी लाँचिंग भी जो है ऐसे जो हॉस्पिटल द्वारा किया जा रहा है कैमेरा परसन अकलिश भारतवाज के साथ मक्षेती जादेश मुख बी से नियोज नागपोर